और दोस्तों की हाल चाल। सो आज की वीडियो में देखेंगे कि जब भी हम लोग Linux सर्वर पे कोई फाइल बनाते हैं, कोई एक default permission असाइन होती है उसको उसको हम लोग कैसे चेंज कर सकते हैं एंड जिसके लिए यूज़ करेंगे हम लोग umask command. सबसे पहले देख लेते हैं how to check the current default permission. इसके तो दो तरीके हैं, यूजिंग the umask command और आप सिंपली एक फाइल बना के भी देख सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे हूँ, अभी कोई फाइल नहीं है, मैं यहाँ पे एक फाइल बना देता हूँ, फाइल वन, एंड मैं L S L T I करता हूँ। So now you can see, जब भी हम ऐसे फाइल बनाते हैं, यहाँ पे अगर आप देखो कि कुछ परमिशन ऑलरेडी असाइंड, जैसे कि यूजर के लिए रीड राइट, ग्रुप के लिए रीड राइट एंड अदर्स के लिए सिर्फ रीड। सो ये हो गई अपनी default permission. सो इसका मतलब ये है कि आप जब भी फाइल बनाते हो एज अ पॉल यूजर, मतलब को जो भी करंट यूजर है, सो ये परमिशन असाइन होगी। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको ये परमिशन चेंज करनी है समाओ, ओके, एक एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे कि देखो, आप अदर्स के लिए रीड परमिशन हमेशा है, लाइक ये डिफॉल्ट है। आप कुछ कॉन्फिडेंशियल फाइल्स पे काम कर रहे हो, अगर आप नहीं चाहते कि अदर्स यूजर को रीड परमिशंस हो, सो एक तरीका है कि आप हर बार फाइल बनाओ, हर बार चेंज करो। तो इट्स बेटर है कि हम default permission चेंज करें, तो हम जितने बार भी फाइल्स बनाएंगे वो अदर्स के लिए रीड परमिशन हटा देगा। ये एक एग्जांपल ले रहे हैं हम इसको, इस टॉपिक को समझने के लिए एंड umask का use. And default permission check करने का एक तो ये तरीका भी हम लोग ने देखा फाइल बना के, दूसरा तरीका है umask command. Okay, सो हम लोग क्विकली क्या करते हैं, umask, ठीक है। आप जब umask जब भी टाइप करते हो आपको default permission मिलती है इस, इस फॉर्मेट में, इसको बोलते हैं ऑक्टल फॉर्मेट बोलते हैं, और न्यूमेरिक परमिशंस भी बोलते हैं। सो 0002। सो आपको सिंपली आपको default permission समझना तो आपको क्या करना है, जीरो ट्रिपल सेवन से माइनस कर देना है जो भी आपको default permission, जैसे कि अभी जीरो जीरो टू टू मिली, अगर माइनस कर दो तो क्या मिलेगा, जीरो सेवन फाइव फाइव। सो पहली बिट छोड़ देते हैं क्योंकि वो स्पेशल बिट्स के लिए होता है, एंड सेवन फाइव फाइव जो तीन बिट्स हैं, एक यूजर के लिए, ग्रुप के लिए एंड अदर्स के लिए होती है, ठीक है। एंड अगर आपने मेरा वो वीडियो देखा है परमिशंस पे, जो numeric mode होता है परमिशंस का, तो आप ये समझ जाओगे एंड स्क्रीन पे भी आप देख सकते हो कि हर जो एक नंबर आप देख रहे हो उसका मतलब क्या है, ठीक है। सो अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्या था सेवन फाइव फाइव, ठीक है। तो सेवन फाइव फाइव का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे सेवन का मतलब read write R W X and five का मतलब है R X R X. Okay, default permission check करने का एक बहुत ही और भी और इजी तरीका ये है कि umask and hyphen capitalise करोगे तो यहाँ पे बहुत ही अच्छी रीडेबल फॉर्मेट में वो आपको default permission दिखा देगा। अब आ जाते हैं अपनी रिक्वायरमेंट पे कि अगर जो हमारा जो default permission था, जो अदर्स को रीड परमिशन हमेशा प्रोवाइड कर रहे थे, राइट, तो उसको अगर चेंज करना है, बेसिकली default permission चेक चेंज करना है, तो क्या करेंगे हम लोग इस तरह से यूज करेंगे। यहाँ पे सिंटैक्स दे सकते हो umask, ठीक है। तो आप ऐसे U plus R W and user group others के लिए एक साथ आप परमिशंस दे सकते हो एंड कॉमा सेपरेटेड करके। ओके, सो यहाँ पे मैं आपको करके दिखा देता हूँ। अभी देखो umask आपका तो परमिशन दिख रहा है यहाँ पे, मैं सिंपली क्या करता हूँ मास्क यू, ठीक है, तो यहाँ पे मैं प्लस कर देता हूँ R W, although R W था बट मैं आपको सिर्फ यहाँ पे सिंटैक्स दिखा रहा हूँ, एंड आर डब्ल्यू, एंड मुझे क्या करना है, जो अदर्स है उसमें से रिमूव करना है आर को। ओके, दैट्स इट, मैंने कर दिया। एंड मैं इसके बाद umask करता हूँ। So now you can see कि यहाँ पे परमिशन चेंज हो गई है। अगेन दूसरा तरीका क्या है चेक करने का, सिंपल मैं एक फाइल बना लेता हूँ यहाँ पे एंड उसको मैं उसकी परमिशन चेक कर लेता हूँ। तो नाउ यू कैन सी जब मैंने दूसरी बार यहाँ पे फाइल बनाई, यहाँ पे जो अदर्स के पास रीड परमिशन आप नहीं है। एंड इसके बाद आप कितनी भी फाइल बना लोगे, जैसे कि यहाँ फाइल थ्री भी बना लो, कुछ भी करो, and now you can see कि यहाँ पे अभी सेम परमिशन हमेशा फॉलो होगी। बट यहाँ पे एक और एक ट्विस्ट है। ट्विस्ट ये है कि सपोज मैंने वहाँ से एग्जिट कर दिया, ठीक है, तो वो रूट से मैं क्या करता हूँ एंड फिर से मैं वहाँ पे as a Paul logged in होता हूँ। ओके ओके सो यहाँ पे फिर से मैंने लॉग्ड इन कर लिया है, ठीक है। नाउ मैं यहाँ पे umask चेक करता हूँ, तो अगर आप देखोगे तो ये मेरा umask जो मेरी परमिशन मैंने चेंज करी थी वो फिर से चेंज हो गई है, मतलब रिवर्ट हो गई है। अब मैं यहाँ पे एक फाइल बना लेता हूँ, फाइल फोर थी I guess, L S I T करता हूँ। सो आप देखोगे तो यहाँ पे रीड परमिशन फिर से आ गई। तो इसका मतलब ये है कि जब हम नॉर्मल umask कैसे करते हैं वो चेंज टेम्परेरी होता है जब तक आपका शेल वर्किंग है या तो ओपन है। जैसे आप टर्मिनल क्लोज करते हो या तो लॉग आउट करते हो, आपकी चेंजेस यहाँ पे हट जाएँगे। Now what is the solution? Okay, so अगर आपको परमानेंटली यहाँ पे परमिशंस या तो डिफॉल्ट परमिशन चेंज करनी है तो आपको bashrc फाइल में चेंजेस करने पड़ेंगे, राइट। वहाँ भी दो तरीके हैं, E T C bash R C file में अगर चेंज करोगे तो वो ग्लोबली होगा, सारे यूजर के लिए एप्लीकेबल होगा। बट अगर आप सिर्फ यूजर के लिए चाहते हो, मैं पर्सनल अपने यूजर के लिए चाहता हूँ, तो मैं अपने खुद के bashrc फाइल में चेंजेस कर सकता हूँ, ठीक है। सो वो कैसे करेंगे वो भी देख लेते हैं। पहले तो मैं आपको दिखा दूं कि जो ग्लोबली होता है वो कैसे होता है। ओके, सो इसके लिए हम लोग कर लेते हैं लेस, हम लोग को फाइल रीड करनी है and bash R C. Okay, and ये एक फाइल खुल गई अपनी bashrc। एंड अगर आप यहाँ पे umask चेक करते हो एंड यहाँ पे आप कुछ रूल्स देख सकते हो कि जो यूज़र आईडी है, जैसे कि umask 002 and 022, तो ये बाय डिफॉल्ट सेट होती है। 022 ये रूट यूजर के लिए है एंड बाकी अदर यूजर के लिए 002 है। ओके, सो ये ऑलरेडी देखो यहाँ पे सेटिंग्स हैं, जो अभी हमें सेटिंग्स मिल रही हैं वो इस फाइल से आती हैं। ओके, ऑल्दो अभी हम अपने यूजर के लिए परमानेंटली यहाँ पे चेंजेस कर रहे हैं, अपने bashrc फाइल में चेंजेस करेंगे। उसके लिए हम लोग सिंपली, अ, पहले तो रूट फोल्डर में चले जाते हैं। आप L S hyphen L A करते हो क्योंकि ये जो फाइल होती है वो हमारी हिडन फाइल होती है। सो यहाँ आप देखोगे डॉट bashrc आपको फाइल यहाँ पे दिख रही है, राइट। इसको हम लोग को एडिट करना है, सो हम लोग करेंगे simply V I dot bash R C, ठीक है। तो ये हमारी फाइल खुल गई है। सबसे लास्ट में आ जाएंगे एंड मैं यहाँ पे एंटर कर देता हूँ, ठीक है। सबसे लास्ट में क्या कर रहा हूँ, मैं umask कर रहा हूँ एंड मुझे क्या करना था, मुझे अदर यूजर में से रीड परमिशन हटानी थी, तो मैंने सिंपली किया umask O minus R. बाकी चीज़ें डिफॉल्ट रहेंगी यूजर एंड ग्रुप के लिए, मैं अदर यूजर्स के लिए यहाँ से रीड परमिशन हटा रहा हूँ। इस फाइल को कर देते हैं सेव एंड अभी इसको करते हैं umask. ओ, ये अभी भी परमिशन तो सेम ही है। ओके, सो अभी फाइल में तो चेंजेस कर लिए बट वो लोड नहीं हुई है। लोड करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, source and dot bashrc simple. And now अगर आप umask करके देखते हो तो यहाँ पे आपकी default permission हो गई है चेंज। नाउ मैं एक फाइल बनाता हूँ, फाइल फाइव, I guess five ये थी, I don't know. And now you can see जैसे ही मैंने फाइल फाइव बनाई तो R W R W and other के लिए यहाँ पे परमिशन, मतलब परमिशन, रीड परमिशन हट गई है। अभी हम लोग परमिशन वाले फोल्डर पे जाते हैं, L S L T R करते हैं। यहाँ पे मैं टच फाइल फाइव कर लेता हूँ, टच फाइल सिक्स कर लेता हूँ and L S L T R करता हूँ। So now you can see file five, file six सब में अदर्स यूजर्स के लिए रीड परमिशन यहाँ पे हट चुकी है। तो this is really a practical use case and very useful concept जब भी आपको default permissions चेंज करनी हो या तो मॉडिफाई करनी हो। यहाँ पे मैं एक केसेस और बता दे रहा हूँ, जैसे कि मैं एग्जिट किया मैंने एंड फिर से मैं पॉल यूजर पे जाता हूँ एंड अगेन यहाँ पे umask करता हूँ, तो आप ये देख सकते हो जो कि हम लोग ने bashrc फाइल में इस बार चेंजेस किए तो ये जो चेंजेस है आपके हो गए हैं परमानेंट। अभी तक हम लोग ने फाइल्स तो देख लिया बट हम लोग फोल्डर्स भी देख लेते हैं। जैसे कि अभी तक हम लोग ने सिर्फ फाइल बनाई थी, अगर मैं सिंपली यहाँ पे मेक डायरेक्टरी फोल्डर वन ऐसा बनाता हूँ एंड उसकी परमिशन देख लेते हैं। So now you can see कि जो फोल्डर वन की परमिशन है R W X, R W X and सिर्फ एक्स। सो सपोज जो एग्जीक्यूटेबल वाला जो परमिशन है वो uh, जो फाइल्स में बाय डिफॉल्ट एप्लीकेबल नहीं होती बट फोल्डर्स में ज़रूर होती है, ठीक है। तो इसलिए फोल्डर्स में आप एग्जीक्यूटेबल परमिशंस भी यहाँ पे देख पा रहे हो। सपोज मुझे जो फोल्डर है, ठीक है, तो ये जो अदर में देख रहे हो कि यहाँ पे एग्जीक्यूटेबल परमिशन है, मुझे उसको चेंज करना है, तो मैं सिंपली क्या करूँगा, umask and U minus X, okay simple. And उसके बाद मैं एक मेक डायरेक्टरी फोल्डर टू करता हूँ and L S hyphen L T करता हूँ। तो now you can see जो फोल्डर टू है इसमें हमारी एग्जीक्यूटेबल परमिशन, मतलब अदर्स यूजर के लिए कोई भी परमिशन नहीं है। सो इन दिस वे आप फोल्डर्स एंड फाइल दोनों के लिए, दोनों ही केसेस में default permissions ऐसे इस तरह से मॉडिफाई कर सकते हो। ऑलराइट, सो वीडियो यहीं तक थी। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। In that case hit that like button and channel पे पहली बार आया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना।